इम्पोर्टें जान लीजे, यह रेपो रेट जो डिसाइड होता है, मॉनिटी पॉलिसी क्मेटी के द्वारा, वो CPI बेष्ट होता है, WPI बेष्ट नहीं होता है, यह अपन्पोर्टेंट चीज है, इसको आप अच्छे से जान लीजिए, जो हमारा repo rate होता है वो CPI बेस्ट होता है, consumer price index बेस्ट होता है, ना कि whole sale price index बेस्ट है, ठीक है, अब क्या है, जो lending power है, banks की, वो decline हो जाएगी, अगर हम repo rate में change नहीं करते हैं, यही चीज बताई गई है, कि अगर repo rate बढ़ाती, देखो, आप CDCP ये बास समझ लीजिए, माल अब repo rate, RVI ने बढ़ाई, RVI जब repo rate बढ़ाता है, तो जो banks होती है, जो commercial banks होती है, उन्हें loan लेने के लिए RVI के पास जाना पड़ता, जब वो RVI के पास जाएंगी loan लेने, तो जब वो loan लेने तो उन्हें अधिक interest rate पे loan मिलेगा, interest rate उनका बढ़ जाएगा, यह क्यों होग हैगी कि हमारी security हमें देदो, और हम आपको पैसा देते हैं, तो इनके पास security पहले से पढ़ी है RVI की, कभी इनों ने पैसा submit किया होगा security खरीदी होगी, या security लियोगी, तो इनके क्या करेगी, security बेंगे, और इन से पैसा लेनेैं, और जिस rate पो पैसा लेने, उसे को रेड़ कहते हैं, जो interest RBI के द्वारा लगाया जाएगा, आप standing deposit facility जान लेते हैं, standing deposit facility क्या है, ये liquidity window है, ये standing deposit facility ऐसी चीज नहीं है, कि आप जा रहे हैं, RBI से पैसा ले रहे हैं, RBI से पैसा लेने के बाद आप पुछ में distribute कर रहे हैं, वो लोन की फॉर्म है पॉछ आपस से ले रहे है तो क्या करती है ये अपना पैसा जो है RBI के पास रख देती है RBI के पास रख देती है और इसमें RBI के दोरा कोई collateral नहीं दिया जाता है मतलब जो collateral अभी हमने यहाँ पर दिया था यहाँ पर collateral नहीं दिया जाता है और interest जबूर मिलता है RBI के पास रखने के बाद इन्हें क्या interest मिलता है मगर जबकि standing deposit facility में interest तो मिलता है मगर एक चीज़ important है does not require bank to provide collateral while parking fund यह चीज़ बहुत important जब आप fund park करते हैं RBI में मतलब रखते हैं तब आपको कोई भी collateral provide नहीं किया जाता है यह है standing deposit facility and reverse repo facility में difference मैंने आपको बताया आगे हम इसे chart की form में discuss करेंगे देखेंगे कि reverse repo facility और extending deposit facility में क्या difference होता है अब आगे देख लिए देखेंगे marginal standing facility rate क्या होता है marginal extending facility जब emerge होता है जब लगता है कि interbank lending खतम होगे पहले आप जान लीजे interbank lending क्या होती interbank lending क्या होती एक bank दूसरी bank को पैसा देती है based on interest मगर जब interbanking liquidity बिल्कुल zero हो जाती है interbanking liquidity zero हो जाती है तब RBI के द्वारा interfere किया जाता और schedule bank को overnight के लिए वरोइंग दी जाती है यही बस marginal extending facility है MSF आपके दाहिंदू paper में daily तो नहीं गया सकता हम अगर weekly एक दो बार आए गई आए आगा आपको पता होना चाहिए MSF क्या चीज होती है कैसे schedule bank overnight के लिए RBI से emergency situation में liquidity लेती है अब आगे देख लेते हैं basics है यह हमारे monetary policy के जो आपको जब आप book पढ़ेंगे तो बहुत ज़्यादा काम आएंगे और day to day current में cover करते जाएंगे तो यह topic उतना ही मजबूत होता होता चला जाए अब cash reserve ratio क्या होता है RBI के देखो इसके word से ही पता लगता है reserve ratio मतलब bank को commercial bank को कुछ money जो है वो RBI Central bank के पास रखना पढ़ती है अब Central bank के पास जब यह अपनी money रखते हैं तो इसमें सबसे खास बात क्या है क्या इन्ट्रेस्ट मिलता है यह चीज़ आपको देखने की है इन्ट्रेस्ट नहीं मिलता है इमर्जेंसी सिच्वेशन में भी अगर bank की को इमर्जेंसी तब भी नहीं छेड़ा जा सकता है RBI इसे छेड़ सकता है क्या आप इसे कम कर सकते हैं साल में 4.50% चल भए यह तो 3.50% कर देगा तो आप इसमें से 7% निकाल के market में distribute कर सकते हैं लोन की फॉर्म में गोल्ड की फॉर्म में भी हो सकती, security की फॉर्म में भी हो सकती और case की फॉर्म में भी हो सकती इस SLR का यूज आप कभी कभी देखेंगे जब bank बहुत जादा crisis में आ जाता है तो Reserve Bank of India SLR को ऐसा collateral यूज करने देती है Central Bank से loan लेने के लिए, यह चीज आपको देखने को मिलेगी अब क्या है, इन्होंने यह चीज बताई है कि कैसे जब repo rate बढ़ती है तो market में effect कैसे बढ़ता obvious सी बात है जब आप repo rate बढ़ा देंगे तो bank क्या होगी, loan लेने में आसमर्थ रहेगी जब वो loan लेने में आसमर्थ रहेगी या फिर loan लेगी तो rate उसे जाधा देना पड़ेगा तो जब rate जाधा देना पड़ेगा तो public पे भी rate जाधा चार्ज करेगी जब public पर rate जाधा चार्ज करेगी तो home loan के customer क्या हो जाएंगे, कम हो जाएंगे और borrowers पर effect पड़ेगा और lending rate पर effect पड़ेगा, मैंने बताई हाइक हो जाएंगे तो इससे क्या होता है, market में liquidity कम हो जाती है, जब liquidity कम हो जाती है, तो inflation क्या होती है, डाउन हो जाती है आप ध्यान से सुनिएगा मेरी बात, आपको ये बात हैं बहुत टफ लगेंगी investor नाम दिया इनोंने, तो वो bank में कुछ fix deposit कर देते हैं, जब वो कुछ fix deposit कर देते हैं, तो उनको क्या है rate हाई हो जाता, अरे obvious की बात है, जब RBI ने repo rate बढ़ा दिया, तो bank भी rate बढ़ाएंगी, तो depositor को भी कुछ benefit मिलेगा, क्योंकि जैसे ही rate बढ़ती है, तो bank क्या करती ह है, वो market में नए rate पर देती है, जब वो market में नए rate पर देगी, तो depositor को कुछ benefit देगी ना, आप legally चलेंगे ना, कुछ corruption नहीं कर सकते, तो यही चीज यहाँ बताएगी, मगर आपको यह चीज कहीं नहीं मिलेगी, यह बहुत important है, एक बार मैं इसे red point से लेगे, very important, ठीक है, अब यही चीज बताएगे, bank raise additional fund, कैसे bank additional fund raise कर लेती है, ठीक है, वही चीज है, आप additional fund raise ही हो जाएगा, यहाँ पर ऐसे चीज समझनेगी, आपको timef लगता होगा, जब repo rate बढ़ गई, तो क्या होगा, जो depositor है, उनको bank क्या करेगी, कहेगी हम आपकी, हमारी repo rate बढ़ चुक कितनी easy चीज है, अगर वही चीज है कि इस तरह से लिखा जाता है, चीज समझ में नहीं आजेती, credit demand, जो है, fulfill कर देगी bank, ठीक, economy में जो credit demand होगी, इसके तरो, और bank additional fund raise कर लेगी, यही चीज बताएगे, अब monetary policy framework के बारे में हम जाल लेते है, मैई 2016 में क्या हुआ था, RBI Act, RBI Act, 1934 में तबदीली करकर, monetary policy committee को statutory status मिला, ठीक है, और उसका objective क्या बताया गया है, कि यह policy rate decide करेंगे, इसी policy rate को repo rate कहा गया, यह assessment होगा, based on current or evolving macro economic situation, मैंने आपको पहले ही बताया है, कि repo rate का बढ़ना और घटना, inflation decide करती है, ठीक है, inflation कम होगी, जाता होगी, और यह repo rate जो decide ह यह consumer price index की basket के based पर होती है, यह आप जान दीजी, बहुत important है, यही चीज यहां बताएगे, अब इन्होंने reason बता दिया, कि transmit to monetary value market to entire financial system, which turn influence aggregate demand, वही कि demand कैसे up and down होगी, अगर repo rate में change होगा, और यह inflation और growth को define करती है, वही है, कि आप inflation बहुत जादा हो जाएगी, तो economy की growth कम ह जाएगी, लोग जाएगी, inflation जादा हो जाएगी, तो खरीदारी कम करने लगेंगे, कोई save मुझे 40 रुपए का मिलेगा, तो मैं क्यों लोंगा, save की जगा मैं कोच और अनर ले लोंगा, मगर यही save 30 रुपए का मिलेगा, तो मैं भी खरीद ला, तो यही inflation ऐसे ही decide होती है, अब मोनेचरी पॉलिटी कमिटी का देख लेती है, मोनेचरी पॉलिटी कमिटी सेक्षन 45 ZB, RBI-E अब इसमें आना कानी नहीं कर सकते हैं, आप इसमें अना कानी नहीं कर सकते हैं, अगर एक टीसिजम डेकोरेटिव क्रिटिसिजम होना चाहिए ठीक है?